हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी pregnancy को कंसीव होने के लिए जो सबसे बड़ा फैक्टर नज़र आता है हर एक वीमेन के साथ, वो होती है आपकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल। अगर आपकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल ठीक है या फिर बहुत अच्छी है, रेगुलर है, तो आपको कंसीव होने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन वहीं पर अगर आपके पीरियड साइकिल बिल्कुल भी इरेगुलर है, अच्छी तरह से खुल के पीरियड नहीं आता है, समय से नहीं आता है, दो महीने तीन महीने के बाद पीरियड आता है, ऐसी महिलाओं को गर्भ धारण करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं। तो आज का जो उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ ये बहुत ही सटीक उपाय है। इसको एक स्टडी द्वारा इसको कंसीडर किया गया था। एक स्टडी में इसको पाया गया है कि इसका इस्तेमाल करके आपके Ovolution के टाइम पे और साथ ही साथ आपके implantation के टाइम पे भी ये काफ़ी ज़्यादा मददगार होती है। वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो रेगुलर चैनल को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। तो आज की जो वीडियो है वो एक छोटी सी रेमेडी के ऊपर है। ये रेमेडी आपको आपके किचन में अवेलेबल होगी, बहुत ही आसानी से अवेलेबल होती है और बहुत सारे रोगों के लिए उपयोग में लाई जाती है। वो चीज़ें हैं आपके किचन में पड़ा हुआ अदरक। अदरक इतना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, बहुत सारी बीमारियों के लिए भी होता है और इसमें साठ से ज़्यादा ऐसे कंपाउंड होते हैं जो कि आपके शरीर में जो भी छोटी मोटी जो बीमारियां होती हैं उसको क्योर करने के लिए हेल्प करता है। तो अगर आपका पीरियड खुल के नहीं आता है, अच्छी तरह से पीरियड का फ्लो नहीं होता है, तो आपको पीरियड के स्टार्टिंग दिन में, यानी कि जो आपका फर्स्ट डे है उस समय आपको जिंजर के टी का इस्तेमाल करना है, उसके वाटर का इस्तेमाल करना है और ये कंप्लीट पाँच से छः दिन तक इसका इस्तेमाल करिए। तो ये नेक्स्ट साइकिल में, यानी कि जब आपको पता है कि वीमेन के शरीर में जब एग रिलीज़ होता है तो इसके छोटे छोटे जो फॉलिकल होते हैं वो डे वन से, यानी कि जिस दिन आपका पीरियड आता है उस दिन उस दिन ये पकना धीरे धीरे शुरू हो जाता है और इसको पकने के लिए कुछ दिन लगते हैं, यानी कि कम से कम ये चौदह दिन तक ये फॉलिकल पकता है और चौदह दिन के बाद जब ये रिलीज़ होता है, क्योंकि इसकी एक परफेक्ट साइज़ होनी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और जिंजर क्या करता है कि जो आपके जो छोटे छोटे फॉलिकल होते हैं वो धीरे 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 जैसे जैसे ग्रो करते हैं, उनको ग्रो करने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होती है। जैसे जैसे जो फॉलिकल होता है उसकी जो ग्रोथ होती है उसे हम लोग फॉलिकुलर जेनेसिस बोलते हैं। तो ये जिंजर का बहुत ज़्यादा उपयोग होता है, लेकिन इसकी मात्रा का आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है। इसकी मात्रा अगर आप परफेक्ट रखिएगा, यानी कि इसको शॉर्ट डोजेज, यानी कि शॉर्ट टर्म के लिए और लो डोजेज के लिए अगर इसको इस्तेमाल किया जाता है तो वो आपके Ovolution में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होती है, क्योंकि अंडे की एक प्रॉपर साइज जब तक नहीं बनती है तब तक अंडा रिलीज़ नहीं होता है, उसकी मैच्योरिटी नहीं आती है, तो उसका फर्टिलाइजेशन होना असंभव होता है। फर्टिलाइजेशन अगर मान लीजिए ठीक से हो भी जाता है तो जो गर्भ में जो बच्चा जो स्टार्टिंग जिसकी होगी उस समय वो बच्चा उतना ज़्यादा स्वस्थ नहीं होगा, उसकी मैच्योरिटी अच्छे से नहीं होगी। तो आपके एग की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने के लिए आपको ये जिंजर का सहारा लेना चाहिए। जिनके पीरियड्स में प्रॉब्लम है उनको, बहुत सारी ऐसी भी लेडीज़ होती हैं जिनके फ्लो बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उनको जिंजर का इस्तेमाल पहले दिन से नहीं करना है, जबकि जब उनका पीरियड रुक जाता है उसके बाद से उनको जिंजर का इस्तेमाल करना है पाँच से छः दिन। ये प्रोसेस आपको करना है आपके स्टार्टिंग के टाइम पे और Ovolution तक आते आते आपको इसको बंद कर देना है। उसके बाद आप सही टाइम पे, Ovolution के सही टाइम पे अगर आप रिलेशन प्लान करते हैं तो उससे आपकी प्रेग्नेंट होने के चांसेस कई ज़्यादा गुना बढ़ते हैं। इसका डोज लेने से पहले आप जब भी नाश्ता कर लेते हैं, नाश्ता करने के बाद आपको एक से आधा इंच का जो टुकड़ा होता है अदरक का, उसको आपको पानी में बॉईल करना है और एक कप टी के जैसा आपको सिप सिप करके उसको पीना है। ये प्रोसेस आपको रात में भी रिपीट करनी है डिनर करने के बाद। तो ये आप करके देखिए लगातार पाँच दिन आपके अंडे की क्वालिटी अच्छी बनेगी। अंडे की क्वालिटी अच्छी होने की वजह से आपका गर्भधारण काफ़ी अच्छे से होगा और भगवान ने चाहा तो एक ही साइकिल के अंदर आपको गुड न्यूज़ मिलेगी। अगर गुड न्यूज़ मिलती है तो चैनल पे प्लीज़ बताना मत भूला करिए। Thank you so much for watching Twins my world.